इंदौर के सेंट्रल कोतवाली थाना श्वेत्र में रईवार देर रात एक समुदाई के लोग छुटे और जमकर नारिवा चुकी उनका विरोध था कि बाण गंगा इलाके में एक युवक के साथ मार्पीट लिगई है और इसका वीडियो वारेल हुआ है वारेल वीडियो में दिख रहा है कि एक युवक के बैग की तलाशुनी चाही है इस दौरान इलाके के लोग युवक की पिटाई भी कर रहे हैं वीडियो के संबंद में बाण गंगा थाना प्रभारी राजविंद्र सोनी का कहना है कि ये मामला बाण गंगा इलाके का नहीं है वही थाने में हंगामा करने वाले लोगों का कहना है कि वारेल वीडियो इन दौर के बाण गंगा इलाके के खालचवा शेत्र का है सदर बाजार इलाके में रहने वाला युवक चूडी बेचने गया था इस दोरान इलाके की कुछ लोगों ने युवक को एक जुगा बैठाया और उसकी पिटाई करने लगे मारपीट करने के मामले में पुलिस ने तीन लोगों की पहचान कर ली है इन तीन लोगों में से दो आरूपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है वह एक आरूपी की तलाश में टीमें रवाना की गई है चुड़ी बेचने वाले युवक से मारपीट करने वाले आरूपियों पर भी गंभीर धाराएं लगाई गई है इसमें कल जो बाणगंगा धाना शेतर में एक घटना हुई जिसमें एक चुड़ी बेचने वाला आया था उसके साथ कुछ लोगों ने मारपीट करी और इसके बाद वीडियो वारल होने के बाद पुलिस ने उस पे मुकदमा दर्ज किया है गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है और चुकि पुलिस के पास में वीडियो था लेडी तो पुलिस ने जो है उस वीडियो से आरूपियों की पहचान कर ली है उसमें से तीन आरूपी मुक्रूब से हैं, जो की उसमें लीड रूप्र मारते हुए उसको दिख रहे हैं बाकी को प्रवो कर रहे हैं कि इस पह आगर के और मार्पिट करें वही मामला बढ़ता देख प्रदेश के ग्रह मंत्री नरुतम मिश्रा ने कहा कि आरोपियों पर कारवाई की चाएगी इसी तरह के दो मिले हैं और उसके कारण से वहाँ पर बेटियों को वहाँ को सावन के दिन चुड़िया पैनाने का ज्यादा हमारे आपर परंप्रा है गटना की गंबीरता को देखते हुए भारी संख्या में पुलिस पर कोतवाली इलाके में तैनात किया गया है वहाँ पुलिस अधिकारियों के संग्यान में मामला आने के बाद उन्होंने मामला दर्च कर कारवाई की बात कही है इन दोर से मृद्भाशी के लिए चंकी बाचपाई की रिपोर्ट